हम पढ़ेंगे causes किसकी कारण से ये हो सकता है मोच फर्स्ट है याका यक अत्वा आकश्मिक रूप से घूमना या अपनी स्थिती बदलना मतलब अगर हम किसी जल्दी बाजी में कोई काम कर रहे हैं जल्दी से इधर उधर जा रहे हैं तो उससे हमें मोच आ सकती है नेक्स्ट है जोड़ पर अधिक खिचाव या दबाव पढ़ना जब मोच में हम अधिक खिचाव या दबाव पढ़ता जैसे किसी का एक्सिडेंट हो गया तो कोई गाड़ी से अगर पैर में लग गया तो ऐसे भी मोच आ सकती है नेक्स्ट है लिगामेंट्स का फिसलना या फटना मतलब अगर हम फिसल जाते हैं कभी-कभी तो क्या होता है हमारे लिगामेंट्स टिशूज भी उसमें फट जाते हैं और वो फिसल जाते हैं नेक्स्ट है पेशियों की ठकावर पेशियों में जब अराम नहीं मिलता है तो उसकी कारण भी मोच उत्पन हो सकता है क्या लक्षन दिखते हैं दर्ध होगा सूजन भी होगी बहुत जद दर्ध होगा पेशियों को करके आवाजाती है जब मोच वाले भागा उपयोग में लेना जब मुच लगा जाएगा हमें पैर तो चलतेजिश मेरी हम चलती पराजे पाएंगे ल आई सब्का क्या कीया सकते है इस ट्रियंन कि इन भी वहल है ध्र यतिक्ष गोरत। हा अराम में क्या होगा प्रभावित स्थान को अराम देना चाहिए जो भी प्रभावित स्थान है उसे अराम देंगे हम उसे अधिक दबाव से बचाना है हमें तो हमें पेशन को अराम कराना है नेक्स्ट है आइस बर्फ मतलब मोच में ततकाल बर्फ का प्रियोग करने से सूज प्रदान करना है जब दबाव में जो सहारा प्रदान होता है मोच में उसको कहते हैं एलिवेशन मतलब उचाई शरीर के आने भागों की तुलना में मोच वाले जोड भाग को उचाई पर या उठाकर रखना चाहिए जैसे हमें पैर में अगर चोट लगी है तो हमें क्या करना है पैर को ऊठाकर रखना है नेक्स्ट पीड़ाहारी औसीड आस्पिरीन आइब प्रूफिन आपर चाहिए जैसे। तो हमें हॉस्पिटल रिफर करना है थैंक यू सो मुझ प्लास